नमस्ते, मैं हूँ रूमा। आप सभी का स्वागत है Easy Stitching Idea में। आज मैं दिखाऊंगी Nehru topi बनाना। ये टोपी सही मेजरमेंट के साथ आप कैसे बना सकते हैं, चलिए मैं आज आप लोगों को दिखाती हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे channel को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। अगर किसी ने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। कपड़े को मैं डबल फोल्ड करके रखी हूँ। इसका लंबाई 12 इंच, चौड़ाई लेंगे साढ़े नौ इंच। सभी पॉइंट को जोड़ लेंगे। अब इसको काट के निकाल लेते हैं। ये मेरा चौड़ाई का साइड रहेगा। इसी हिसाब से ऊपर लगाने के लिए एक कपड़ा मैं पहले काट के निकाल लेती हूँ। कपड़े को ऐसे करके रखना है, फिर ऐसे फोल्ड कर लूँगी। अभी पहले जो कपड़ा मैंने काट के रखी थी उसके साथ इसको रख के माप कर लूँगी। अभी इसको एक राउंड शेप दे दूंगी और काट के निकाल लूँगी। ये मैं काट के निकाल चुकी हूँ। इसको इसके साथ कैसे सिलना है मैं आप लोगों को चलिए दिखाती हूँ। कपड़े को ऐसे करके फोल्ड करूँगी और इसके चौड़ाई के साइड में सिलूंगी। तो चलिए सिलते हैं। सिलने के बाद इसको पलट के डबल फोल्ड कर लूँगी और यहाँ पे एक सिलाई, जहाँ पे मैंने सिलाई लगाई थी वहीं पे एक सिलाई लगा दूंगी। इसको सिलाई लगाने के बाद इस तरफ और इस तरफ दोनों इक्वली मैं पकड़ूंगी। दोनों साइड एकदम बराबर करके यहाँ पे छोटा सा एक कट मैं लगा लूँगी। कट लगाने के बाद ऊपर लगाने के लिए जो कपड़ा मैं काट के रखी थी उसको दोनों साइड में मैं पहले पिन से लगा लूँगी। अभी इसको मैं इसके साथ एक साइड से सिल लूँगी। ऐसे करके पकड़ूंगी और सिलती जाऊंगी। तो चलिए मैं सिलना दिखाती हूँ। ऊपर का कपड़ा मैं सिल चुकी हूँ। अभी इसको पलट लेती हूँ, फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। इसको पलटने के बाद दोनों का नीचे का जो फोल्ड है इक्वली इसको पकड़ के इसको ऊपर की तरफ ऐसे करके करूँगी और दोनों का सेंटर पॉइंट में ही मैं सिलूंगी। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। Nehru topi सिल चुकी हूँ।